दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप भी Yono SBI App को यूज करते हो, यानी आप भी जो है ट्रांजैक्शन वगैरह के लिए या Yono SBI App को यूज करते हो, तो आपको कभी ना कभी जो है योनो ऐप के द्वारा कुछ Rewards Points मिले होंगे। तो हम जो है इन रिवार्ड्स पॉइंटों को Yono SBI पर किस तरह से चेक कर सकते हैं कि रिवार्ड्स पॉइंट हमारे को जो है कितने मिले हैं, अगर मिले हैं तो ये रिवार्ड्स पॉइंट कहाँ पर शो होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊँगा। वीडियो को पूरा देखते हुए आप भी जो है अपने रिवार्ड पॉइंट को जो है आसानी से चेक करें कि आपको कितने रिवार्ड पॉइंट मिले हैं। तो रिवार्ड पॉइंट चेक करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपने जो फ़ोन में योनो ऐप इंस्टॉल कर रखी है उसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको जो है ऐप में लॉगिन हो जाना है। ऐप में लॉगिन के लिए आपने एम पिन या यूजर आईडी इसमें जो भी सेट कर रखा है वो डाल के और इसमें आपको जो है सबसे पहले योनो में लॉगिन हो जाना है। इसके बाद में जो इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन है, इन्वेस्टमेंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो जो मेरा इन्वेस्टमेंट है वो पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट मेरे को जो है यहाँ पर शो कर देगा और इसी में आपको एक ऑप्शन मिलेगा माई रिवार्ड्स का। तो इस माई रिवार्ड्स वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं माई रिवार्ड्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही यहाँ पर जो है मेरे को शो कर देगा कि मेरे जो है रिवार्ड पॉइंट कितने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे ये जो रिवार्ड पॉइंट रिवार्ड पॉइंट है वो इतने शो कर रहा है। आपके भी जितने भी यहाँ पर रिवार्ड पॉइंट होंगे वो रिवार्ड पॉइंट आपको जो है यहाँ पर शो कर देगा। और जो रिडीम नाउ का ऑप्शन है यहाँ पर जाके आप जो है रिवार्ड पॉइंट को चेक भी कर सकते हो। इसके बाद में अपकमिंग एक्सपायरी डेट, तो यहाँ पर आपके रिवार्ड पॉइंट की एक एक्सपायरी डेट भी आपको शो हो जाएगी, यानी इस डेट से पहले पहले आपको जो है रिवार्ड पॉइंट को रिडीम कर लेना है, नहीं तो आपकी जो है रिवार्ड पॉइंट एक्सपायर हो जाएगा, फिर किसी काम का नहीं रहेगा। तो यहाँ पर आपको भी आपके रिवार्ड पॉइंट का जो है शो कर देगा कि एक्सपायरी डेट क्या है। इसके बाद में नीचे एक ऑप्शन है ट्रांजैक्शन डिटेल, यहाँ पर ट्रांजैक्शन डिटेल में आपको शो कर देगा कि आपको जो रिवार्ड पॉइंट मिले हैं ये किस ट्रांजैक्शन से जो है आपको मिले हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है Yono SBI App को ओपन करके और अपने रिवार्ड पॉइंट को देख के और बड़ी ही आसानी से इन पॉइंट को जो है रिडीम कर सकते हो। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं जितनी हो सके आपकी पूरी हेल्प करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.